अरे bjp पन्ना प्रमुख बना रही है, पन्ना प्रमुख बना रही है, आप लोग क्या कर रहे हो?
लोग ये पूछते हैं कि हरा कुर्ते का क्या राज है? यही कुर्ता आप क्यों पहनते हैं? आपका फेवरेट कलर है कि सारे कुर्ते इसीलिए ले रखे हैं या मतलब कुछ क्या वजह है इसकी?
भारतीय जनता पार्टी मुद्दों से ध्यान भटकाने की बात करती थी।
आप कह रहे हैं आप लोगों की मेहनत कर दी जाए। भाजपा वाले तो कह रहे हैं कि आरएसएस और तमाम एक्सपर्ट्स कह रहे हैं, मीडिया कह रही है कि आरएसएस bjp में बनी नहीं, उसका फ़ायदा samajwadi party को मिल गया। आपकी सरकार बन नहीं पाई, मोदी जी को आप लोग हटा नहीं पाए, तो फिर आप लोग खुश क्यों हैं? अखिलेश जी कहते हैं जब तक सरकार बदल नहीं देंगे दिल्ली और लखनऊ की, तब तक हम चैन से नहीं बैठेंगे, चैन से सोएँगे नहीं।
ऐसा है।
तो ये किसान इतने चैन से क्यों सो रहा है? लोकसभा चुनाव के रिजल्ट आ चुके हैं। samajwadi party ने 37 सीटें जीती हैं और सहयोगी दल कांग्रेस ने छः, यानी कि इंडिया गठबंधन ने तिरालीस सीटें जीती हैं अस्सी में से। हमारे साथ samajwadi party के बहुत पुराने कार्यकर्ता, सिपाही, नेता, कुछ भी कहें इनको, अनुराग भदौरिया जी हैं रिजल्ट पर चर्चा करने के लिए।
नमस्कार।
अनुराग जी, इंडिया गठबंधन को तिरालीस सीटें आ गई, samajwadi party सबसे बड़ा दल हो गया। उम्मीद थी कि ऐसा रिजल्ट आएगा? तमाम सर्वे तो आप लोगों को तीन सीट पाँच सीट दे रहे थे। इवन जिस दिन गिनती होनी थी उससे एक दिन पहले एग्जिट पोल आ रहा था, उसमें भी देखा था आपने क्या हाल था।
देखिए, अब एग्जिट पोल का तो अब क्या कहें, वो तो आपसे बेहतर कोई नहीं जानेगा, लेकिन हाँ ये सच है कि samajwadi party के राष्ट्रीय अध्यक्ष जी की जो नीति है, जो उन, उन्होंने एक पीडीए का नारा दिया और जो समाज के अंदर उनका कम्युनिकेशन है, मुझे नहीं लगता है कि इतना कम्युनिकेशन किसी भी नेता का मैंने अपनी ज़िंदगी में देखा है। ऐसा कोई ज़िला नहीं, ऐसा कोई कस्बा नहीं, ऐसा कोई गांव नहीं, ऐसा कोई मजरा नहीं, ऐसा कोई कार्यकर्ता नहीं जिसको नाम से ना जानते हो, और ऐसा कोई जगह नहीं होगी उत्तर प्रदेश के अंदर में जहां वो साइकिल से ना पहुंचे हों। भाई वो आ, ला, मुझे पूरा मैं याद है कि 97 से लेके लगातार 96 से वो साइकिल चला रहे हैं, और जिस नेता ने लगातार साइकिल चलाई हो हर ज़िले में और हर मजरे हर कस्बे में, तो वो जो उनकी आ, उनका काम था लगातार, ये जो मेहनत थी, और वो मेहनत निरंतर बनी रही, वो मेहनत में कभी कमी नहीं आई, क्योंकि उन्होंने रुख हमें हमेशा गांव की तरफ रखा और समाज के जो परेशान वर्ग है उसकी तरफ रखा। आपने देखा होगा कि उनकी जो उनका आ, हमेशा जो आ, सोचने का तरीका होता है कि गरीब, किसान, मजदूर, युवा, छात्र, इसी के बीच में उनका वक्तव्य आपको देखने को मिलेगा।
तो अगर यही फार्मूला था जीत का, तो 2014 से लेके अब तक हर चुनाव में हार क्यों हो रही थी फिर?
तो आपसे देखिए कि हमारे जो वोट परसेंटेज थी, अगर आप 2022 में आप देखेंगे तो 26% थी।
छत्तीस, थर्टी सिक्स, हाँ।
नहीं नहीं, दो सॉरी 2017 2019 में जाएंगे तो 26% थी और वो 22 में जाके 36% हुई।
हम्म हम्म हम्म
तो आ, samajwadi party के राष्ट्रीय अध्यक्ष निरंतर इस पे काम कर रहे थे, तभी 36% पे पहुंची जाके ना samajwadi party.
हम्म।
और जिसको भारतीय जनता पार्टी की पूरी मशीनरी, पूरी ताकत जो लगातार केंद्र की, राज्य की सरकारें जो इतनी तेजी से लगी रहती थी, आपने देखा कि कितना अत्याचार और अन्याय samajwadi party कार्यकर्ताओं के या उनके खिलाफ होता रहा, उसके बावजूद भी वो निरंतर काम किए तभी तो छत्तीस पे पहुंचे।
एक सबूत आप भी, आपके खिलाफ भी मुकदमा हो गया था।
नहीं, अब वो तो मैंने कहा ना, मुकदमा क्या, वो तो एक बार जेल चले गए, एक बार लाठियां बरसाई गई और एक बार मुकदमा।
हाँ। हम्म।
वो तो देखिए राजनीति में जब आप आए हो तो आप अगर जनता के साथ खड़े हो, जनता के बात करोगे तो राजनीति में ये चीज़ें तो देखने को मिलती हैं। लेकिन ये सच है कि samajwadi party के राष्ट्रीय अध्यक्ष जी अपने कार्यकर्ता के साथ मजबूती से खड़े रहते हैं, इसलिए कार्यकर्ता विपरीत परिस्थिति में भी उनके साथ होता है, जिसकी वजह से आपको रिजल्ट देखने को मिला।
आप कह रहे हैं आप लोगों की मेहनत कर दी जाए, भाजपा वाले तो कह रहे हैं कि आरएसएस और तमाम एक्सपर्ट्स कह रहे हैं, मीडिया कह रही है कि आरएसएस bjp में बनी नहीं, उसका फायदा samajwadi party को मिल गया।
देखिए, जनता की जो बात करेगा, जनता के हित की जो बात करेगा, जो जनता के मुद्दों पे चर्चा करेगा, जनता के मुद्दे क्या था, महंगाई, बेरोजगारी और उनकी परेशानियां, इसी को लेके तो samajwadi party हमेशा आवाज़ उठाती रही।
हम्म। हम्म।
इसी को लेके तो चाहे हाथरस की घटना रही हो, चाहे बीएचयू की घटना हुई हो, चाहे आ, कहीं भी अगर कोई अन्याय अत्याचार हुआ है, और ख़ासकर आपने देखा होगा भारतीय जनता पार्टी मुद्दों से ध्यान भटकाने की बात करती थी, लेकिन हम लोग हमें हमें हमेशा किसान के मुद्दों पर रहे कि उनकी भाई एमएसपी गारंटी कब मिलेगी, उनकी इनकम दोगुनी कब होगी, सिंचाई उनकी मुफ्त कब होगी, कब उनको सम्मान मिलेगा। हम युवाओं को लेके हमेशा मुद्दा उठाते रहे कि युवाओं को कब रोजगार मिलेगा, युवा अपने पैरों पे कब खड़े होंगे। छात्र का पर्चा लीक को लेके samajwadi party मुद्दा उठाती रही, महंगाई को लेके उठा उठाती रही, युवाओं को बेरोजगार के लेके उठाती रही। तो समाजवादी हमेशा जनता के मुद्दों पे बात की ना।
तो वही तो ओम प्रकाश राजभर कह रहे हैं कि आप लोगों ने मूर्ख बनाया, कह दिया खटाखट खटाखट पैसा आएगा। अब लोग कह रहे हैं कि अब तो का दो पैसा चुनाव हो गया, दो साढ़े आठ हजार रुपए।
अब उनके बारे में तो मैं कुछ नहीं कहूँगा, देखो उनके बारे में अब पूरा देश जान गया है <laughs> उनकी बातों को तो कोई सीरियस लेता ही नहीं, इसलिए छोड़िए उनकी बात।
कल तो कह रहे हैं योगी मोदी को नकार दिया जनता ने।
<laughs> इसलिए कह रहा हूँ उनकी बात को क्या उनकी बात करें, उन नेता की बात करें जिनकी कोई बात की वैल्यू हो, जो कुछ कहते हो तो समझ में आता हो, जो नेता समझ नहीं नहीं, जिस नेता की बात का जो नेता कह तो रहे हैं कि हमारे साथ थे तो जीते, हमारे साथ छोड़ के गए तब से हार ही रहे हैं, घोसी भी हार गए <laughs> और मऊ भी हार गए, तो बचा क्या उनके बाद।
अरे आपके पार्टनर रहे हैं। अच्छा, वैल्यू नहीं थी तो अपने साथ क्यों लिया फिर आपने? हाँ। हाँ।
तो सवाल यह है कि गाजी उनकी मुझे मुझे नहीं लगता कि ऐसे नेता जो समाज के लिए हमेशा आ, समाज के हित की बात नहीं करते हैं, अपने हित की बात करते हैं, वो फिर समाज का भला नहीं कर सकते। समाज का भला करना होगा तो आपको देखना पड़ेगा। मुझे तो लगता है कि जनता को samajwadi party के राष्ट्रीय अध्यक्ष की तरफ देखना चाहिए, जो हमेशा विकास की राजनीति पे बात करते हैं। बात करेंगे मेट्रो की, बात करेंगे एक्सप्रेसवे की, बात करेंगे लोहिया पार्क की, बात करेंगे कैसे हमने लैपटॉप दिया, बात करेंगे कैसे आ, हमने वन जीरो नाइन जीरो बनाया महिला सुरक्षा के लिए, हंड्रेड डायल बनाया। ये जो हमने एक एक चीज़ जो समाज के अंदर हमने खड़ी की, समाज को आगे ले जाने की बात की, ये ये विकास का सपना, विकास अगर किसी ने जगाया, ये रास्ता किसी ने दिखाया तो samajwadi party के राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने दिखाया।
अच्छा, आप लोग इतना खुश क्यों हैं रिजल्ट से? भाई आपकी सरकार बन नहीं पाई, मोदी जी को आप लोग हटा नहीं पाए, तो फिर आप लोग खुश क्यों हैं?
देखिए, सवाल ये है कि samajwadi party हमेशा हर सिचुएशन में अपने आप को खुश रखती है।
हम्म।
हम कम सीटें लाते हैं तब भी संघर्ष का प्रण करते हैं, ज़्यादा सीटें आती तब भी संघर्ष का प्रण करते हैं। हमारा मकसद एक ही है कि जनता को कैसे सम्मान मिले, जनता को कैसे न्याय मिले। सीटें कम ज़्यादा आती हैं जाती हैं, लेकिन हम जनता के बीच में रहते हैं। ये हमेशा कोशिश करते हैं कि जनता को हम कैसे उनको हक दिला पाएँ।
मलाल है कि सरकार बनते बनते नहीं बन पाई।
देखिए, जाहिर सी बात है, सरकार बननी चाहिए, सरकार बनती तो और अच्छा लगता, हम और मदद कर पाते जनता की, जाहिर सी बात है।
हम्म। तो आपका क्या रोल रहा है इन लोकसभा चुनाव में, आप कहाँ रहे?
हम एक कार्यकर्ता थे, कार्यकर्ता की तरह जो एक कार्यकर्ता अपनी मैं अपना जो एक काम करता है, तो मैं मैनपुरी भी रहा, मैं कन्नौज भी रहा, मैं आजमगढ़ भी था, मछली शहर भी था, लालगंज भी था, गाजीपुर में भी था। तो जो कार्यकर्ता, एक कार्यकर्ता जो कर सकता है अपनी पार्टी का, बनारस में भी गया था, तो जो पार्टी के लिए मैं कर सकता हूँ, एक कार्यकर्ता क्या कर सकता है? पार्टी के लिए प्रचार कर सकता है, जनता से मिल सकता है, जनता को अपनी नीतियाँ बता सकता है।
पार्टी कार्यालय हम लोग जाते रहते हैं, तमाम प्रेस कॉन्फ्रेंस होती रहती है, नेताओं की बाइट या इंटरव्यू लेने होते हैं, तो हम लोग अक्सर जाते हैं, सब नेता दिखते हैं, आप नजर नहीं आते पार्टी कार्यालय पे।
अब हम लोग को कार्यकर्ता, अब कहाँ कार्यकर्ता कहाँ अपने काम में लगे रहते हैं। जब पार्टी कार्यालय बुलाया जाता है, पार्टी कार्यालय काम होता है तो जाते हैं। अब काम भी तो करना है ना जनता का, जो जिन बाकी लोग भी कर रहे हैं उनको बुलाया जाता है।
तो बाकी लोग काम नहीं कर रहे हैं क्या? बाकी
देखिए, सबका अपना अपना काम है ना, जिसका जो काम है वो करता है।
हाँ। ये अक्सर आपके तमाम वीडियोस भी वायरल होते रहते हैं, आप कभी पेड़ पे चढ़ जाएंगे, पेड़ पे चढ़ के जामुन खाते हैं, आम खा रहे हैं, तो ये जामुन आम जमीन पे भी बैठ के खाया जा सकता है, आराम से मोदी जी की तरह चूस के खाया जा सकता है या काट के खाया जा सकता है।
नहीं तो वो, वो हम अपना तोड़ के खाते हैं ना, तो ये आपको पता भी तो होना चाहिए कि तोड़ा कैसे जाता है। ये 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 चढ़ना भी तो आना चाहिए और तोड़ना भी आना चाहिए। जो हम लोगों ने काम पूरे बचपन से लेके जवानी तक जो काम किया है वो काम दिखता है ना।
नहीं, आप कहते हो समाजवादी लोग चढ़ के खाते हैं, तो ये ये बाद में क्या लॉजिक है समाजवादी लोग चढ़ के खाते हैं?
नहीं चढ़ के नहीं, हम अपना तोड़ खाते हैं। हम अपनी, मैं तो अपनी बात कर रहा हूँ क्योंकि मैं ज़्यादातर ये सब काम मैंने किया है हमेशा।
हाँ।
गांव में रहे तो गांव की पृष्ठभूमि में जो काम होता है, खेती करना, पानी भरना।
ये अपने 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 फिटनेस का मुजाहरा करते हैं आप।
नहीं, फिटनेस का मुजाहरा क्या, अरे फिटनेस का मुजाहरा करने की क्या ज़रूरत है, जब आप काम करते हो तो दिखता है। भाई आप अगर मान लो कोई काम कर रहे हो, अगर खेत में कर रहे हो, पेड़ पे चढ़ रहे हो तो चढ़ रहे हो ना, कर रहे हो ना, जो करता है वो दिखाई पड़ता है, बस इतनी सी बात है।
हाँ। अच्छा, ये जो आप खेती की वीडियो डालते हैं, ये खेत कहाँ है आपके, लखनऊ में है कि बाहर कहीं कहीं और है?
नहीं नहीं, लखनऊ में कहाँ से होंगे, बाहर ही होंगे। लखनऊ में खेत कहाँ है, <laughs> लखनऊ में घर हो जाए बड़ी बात है, खेत कहाँ हो जाएंगे। लेकिन हमारे खेती का हम, हमेशा से मेरा शौक है खेती का, जो कि मुझमें अच्छा लगता है। जो हमारे पिताजी चूँकि गाँव में रहते हैं तो उनके साथ देने के लिए मैं हमेशा उनके साथ पहुँच जाता हूँ, क्योंकि उनके साथ समय स्पेंड कर लेता हूँ, उनके साथ समय बिता लेता हूँ, चूँकि अब उम्र हो रही है, बचपन उंगली पकड़ के उनके बड़े हुआ हूँ, वही जंगलों में, वही उनका सा, उनका साथ ही मेरे सबसे पहले मित्र कह लीजिए, सबसे पहले अभिभावक वही थे और आज भी वो वही हैं। तो उनके
अच्छा, लेकिन आप जो वीडियो डालते हैं खेती किसानी के, तो हर काम करने के बाद आपको नींद क्यों आ जाती है, सो क्यों जाते हैं लोग? ये जानना चाहते हैं इतनी जल्दी ऐसा ये कैसा किसान है जो काम करने के बाद तुरंत थक जाता है, सो जाता है गहरी नींद में?
क्योंकि नहीं लोग, मैं सुबह पाँच बजे, साढ़े चार, पौने पाँच बजे पहुँचता हूँ और फिर अपना काम करता हूँ दो बजे तक, ढाई बजे तक।
हाँ। हाँ।
उसके बाद ढाई बजे के बाद वो मैं चूँकि वहीं पे नीम का पेड़ है और पेड़ है, तो इतना आनंद वहाँ आता है, इतना आनंद आता है वो उसके बाद फिर आपको नींद अपने आप आ जाती है। और वो जो नींद होती है वो डेढ़ घंटे की जो नींद होती है उसका जो आनंद है साढ़े चार पौने पाँच बजे तक का।
अरे दोपहरिया में सो जाते हैं भाई आप तो।
हाँ तो दोपहर की बात कर रहा हूँ ना, डेढ़ दो बजे जब मैं सुबह पाँच बजे से लेके दो बजे तक जब मैं खेत पे रहूँगा, अपना काम करूँगा ढाई बजे, तो भाई एक डेढ़ घंटे सुबह।
हाँ। अच्छा, इतने आवारा जानवर घूम रहे हैं, आवारा पशु गौवंश घूम रहा है, आप लोग खुद कहते हैं कि जानवरों की फसल तबाह कर दे रहे हैं, तो इतना खतरा है खेत पे, तो आप अपने खेत में कैसे इतनी गहरी नींद सो सकते हैं? कैसे किसान हैं आप?
क्यों नहीं सो सकते? नहीं नहीं, अब वो गहरी नींद में आ जाती है जो कि आप थकने के बाद और आपने तार वार लगाए हुए हैं, नहीं चरेंगे, उनको पता है मैं यूँ ही रहता हूँ, वो हमें पहचानते हैं, मेरी आवाज़ भी पहचानते हैं, मैं आवाज़ देता हूँ तो इकट्ठे भी हो जाते हैं, मैं जैसे ही करता हूँ हुर्र, हुर्र, सब आ जाते हैं, उनको पता है कि मैं वहाँ उनके साथ समय स्पेंड करता हूँ।
तो, तो चर जाएँगे ना सब तो। आप कह रहे हैं किसान बदहाल है, किसानों की आय घट गई है, और हमें देख रहे हैं किसान एक ऐसा किसान है जो निश्चिंत होकर सोता है।
हाँ, निश्चिंत क्यों होता है? मैं काम करके सोता हूँ, निश्चिंत क्यों होता है? एक घंटे की नींद लेता हूँ, फिर पाँच बजे फिर उठना।
नहीं तो किसान जब परेशान है तो किसान इतना गहरी नींद कैसे सो सकता है?
नहीं नहीं, गह- एक घंटे क्या गहरी नींद, एक घंटे नींद तो नींद होगी भाई, किसान इंसान है, <laughs> किसान क्या सोएगा नहीं। किसान से लेके युवाओं से लेके छात्र से लेके हर व्यक्ति सरकार में परेशान रहा है, ऐसा है।
अखिलेश जी कहते हैं जब तक सरकार बदल नहीं देंगे दिल्ली और लखनऊ की, तब तक हम चैन से नहीं बैठेंगे, चैन से सोएँगे नहीं। तो ये किसान इतने चैन से क्यों सो रहा है?
अरे कोई नहीं, हर आदमी आठ घंटे की पाँच घंटे की नींद सोता है, किसान क्यों? हर व्यक्ति को नींद चाहिए, किसान ही क्यों?
चलिए अच्छा, अब एक आखिरी सवाल, लोग ये पूछते हैं कि हरा कुर्ते का क्या राज है? यही कुर्ता आप क्यों पहनते हैं? आपका फेवरेट कलर है कि सारे कुर्ते इसीलिए ले रखे हैं, या मतलब कुछ क्या वजह है इसकी?
मैं तो लोगों से यही कहूँगा आपके माध्यम से कि टेम्परेचर देखिए बावन बावन डिग्री तक जा रहा है, आप हमें देखिए और अपने घर में हरा भरा पेड़ लगाइए दो, क्योंकि हरा रंग जो होता है वो आपको समृद्धि का होता है, शांति का होता है और हीट भी ऑब्जर्व कम करता है इन कंपेरेटिवली दूसरे कलर के।
हम्म, ठीक है, तो, तो गर्मी में फायदा हुआ।
हाँ, नहीं, और अदरवाइज भी आप हरियाली रहेंगे, अगर हरे भरे रहेंगे तो मन हरा भरा रहेगा, क्योंकि प्रकृति से मैंने ये लिया है।
हाँ,
क्योंकि मेरा जो बचपन है वो पेड़ के नीचे सो के गुजरा है, तो जब मेरी आँखें भी खुलती थी तो हमारे नीम का पेड़ होता था। तो हमने उसी चीज़ को देखा है। तो हम चाहते हैं कि सभी लोग इस पेड़ पौधे ज़्यादा से ज़्यादा लगाएं, हरियाली रखें, तो कम से कम समाज के अंदर में टेम्परेचर कम रहेगा और मन भी शांत रहेगा, लड़ाई झगड़े भी कम होंगे और ज़्यादा टेंशन नहीं होगा और बहुत आसान होता है। हमारी दादी कहती थी बोझ जितना कम होगा सफ़र उतना लंबा होगा। तो बोझ अगर जैसे आप से मेरी बात होना है तो ऐसा तो है नहीं कि हम देखिए अभी भी आप देखेंगे तो मेरी चीज़ों में कुर्ते में आयरन तो देखो आज जोड़ी होते तो फटा कहाँ होता, ये देखिए मेरे मेरी चीज़ें अपने।
कई कई जोड़ी कुर्ते आपके पास है ये? हाँ।
और हमारा क्या है कि इसमें आयरन वायरन देखिए आप एकदम कहीं आयरन वायरन का कोई सीन नहीं है, कोई टेंशन ही नहीं।
प्रेस करने का कोई लफड़ा नहीं है।
देख लो आयरन के वो कड़क वाला मेरा वो मिजाज ही नहीं है कि कड़क।
तो नहीं, ये लोग ये भी जानना चाहते हैं आपके पास कितने कुर्ते हैं इस कलर के?
नहीं नहीं, इस कलर के दो ही हैं, फट जाता है तो फिर सिलवा लेते हैं, हमें तो सिलवाना है। <laughs> बात गरीब किसान की नहीं बात है, मेरा मेरा तरीका जीने का ही है।
गरीब गरीब किसान है।
बालों में भी देखो आपको तेल लगेगा, मिलेगा हमेशा, सरसों सरसों का, सरसों सरसों का, शुद्ध सरसों का तेल।
कौन सा लगा था? चमेली चमेली सरसों। तो आपका ये फेवरेट कलर इसलिए पहनते हैं आप?
फेवरेट कलर क्या है, इससे मुझे मुझे लगता है गंदा भी नहीं होता और दो तीन दिन चल भी जाता है और हरा भरा है, प्रकृति से संबंधित है।
हम्म। भाजपा वाले सैफरान पहनते हैं, भगवा पहनते हैं।
अब देखिए कौन क्या पहनता है वो हमारा मकसद नहीं, जिसको जो मना है पहने, लेकिन हम तो यही संदेश देते हैं कि इन्वायरमेंट जो है, जो वातावरण है, वो हरा भरा होना चाहिए, पेड़ पौधे लगे होने चाहिए, ये मेरा मकसद है।
हम्म। लोकसभा चुनाव में तो थर्टी सेवन सीटें जीत ली और लगभग विधानसभा की गिनती करें तो आप लोग विधानसभा इतनी जीतनी लोकसभा में कि लगभग बहुमत हो जाएगा अगर विधानसभा चुनाव हो।
हम्म।
तो ये टेंपो बना रहेगा विधानसभा चुनाव में जो सत्ताईस में होने हैं।
देखिए मैंने आपको फिर बोला, samajwadi party के राष्ट्रीय अध्यक्ष जी कभी हार नहीं मानते।
हम्म। हम्म।
मुझे अच्छी तरह याद है कि चुनाव हारे या जीते, वो हमेशा सदा से एक से रहते हैं।
हम्म।
अगर चुनाव हम लोग हार भी जाते हैं तो उनसे मिलो तो कहते हैं कोई बात नहीं, अभी मेहनत करेंगे, अगली बार सब ठीक होगा। तो वो इतनी माने उनके अंदर इतनी एनर्जी है और इतनी ताकत है, इतनी पॉजिटिव है कि वो वो खुद पॉजिटिव होते हैं और हम लोगों को भी पॉजिटिव रखते हैं, कार्यकर्ताओं को भी।
तो भाजपा भी पॉजिटिव है। हम्म।
इसलिए कार्यकर्ता कितनी विपरीत परिस्थितियों में सोचिए, सरकार डबल इंजन की सरकार थी, दिल्ली की, उत्तर प्रदेश की डबल इंजन की सरकार में कार्यकर्ता इतनी धूप में 50 डिग्री के टेम्परेचर में उनकी रैली में आता था, समर्थन देता था, मेहनत करता था और देखिए जिताया।
हम्म। लेकिन भाजपा सब गुड़ा गणित लगा रही है कि कहाँ हार हुई है,
बात किसी के गुणागणित से नहीं है, मैं कह रहा हूं गुणागणित तो पहले भी लगा रहे थे, पन्ना प्रमुख पहले भी बना रहे थे, यही सवाल आप पूछते थे, अरे bjp पन्ना प्रमुख बना रही है, पन्ना प्रमुख बना रही है, आप लोग क्या कर रहे हो?
वो कवर में लग गए हैं कि हाँ हाँ।
आप समझ ही नहीं आ रहे कि हम लोग जनता की समस्याओं के जनता के बीच में हैं।
ये तो जनता ने जिता दिया आप लोगों को इस बार।
तो और कौन जिताएगा? जनता ही तो जिताएगी, और कौन जिताएगा? अच्छा, और कौन जिताता है? हम लोग को जनता ही जिताती है।
आप लोगों को नहीं नहीं जनता जिताती मतलब एक आदमी अपनी तरफ से मेहनत तैयार करता, जनता तो इस बार दुखी थे, जनता ने आप लोगों को दे दिया वोट।
जनता के साथ हम हैं ना हमेशा, हम तो जनता की बात करते हैं ना, मुद्दे हमारे जनता के हैं।
हाँ।
हम मुद्दे, हमारे मुद्दे अगर आप चुनाव में देखोगे तो राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने हमें नहीं, ऐसा कुछ नहीं, जनता हमेशा से उसी को चुनती है।
जनता के पास कोई तीसरा विकल्प था नहीं, इसलिए आप लोगों को वोट दे दिया।
जनता ने देखा है ना कि ये सत्ता में रहे हैं और सत्ता में इन्होंने विकास का काम किया। बताइए, हम सत्ता में थे, एक्सप्रेसवे की शुरुआत हुई, इतना अच्छा एक्सप्रेसवे हमने अपनी सत्ता में रहते बनाया ना। जनेश्वर पार्क कितना अच्छा बना हुआ, देखिए सभी लोग घूमने जाते हैं उसमें। ऐसा तो है नहीं कि bjp का है कि सपा का है, कांग्रेस का है, सभी लोग घूमते हैं ना, लाखों लोग उसमें टहलने जाते हैं। लोहिया पार्क में लाखों लोग जाते हैं।
इस सब पे वोट कहाँ मिलता है विकास पे?
नहीं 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 नहीं, क्यों नहीं? वो ऐसा विकास देखो जनता तो समझती है और फिर उसका उसका मनन करती है।
हम्म।
जनता को समझ में आया कि ये दूसरे लोग हैं जो झूठ और जुमला दे रहे हैं, ये samajwadi party है जो विकास की बात करती है। गांव में भी इन्होंने जनेश्वर मिश्रा आवास के हिसाब से उन्होंने लोहिया ग्राम बनाए थे।
नहीं नहीं, अगर इस एक्सप्रेस वे पे, मेट्रो पे, जनेश्वर पार्क पे, लोहिया पार्क पे वोट मिलता सत्रह में थोड़ी हारते फिर आप।
ठीक है, मैं कहा ना कि हम अपनी बात को अच्छी तरह से रख पाए, जनता समझ पाई उनकी बात। पहले उन्होंने अपने हिसाब से चीजों का, लेकिन जनता को लगा ना कि यही विकास, बाद में वो आए, उन्होंने कोई काम नहीं किया, उन्हें लगा कि यही सही है, यही काम करते हैं, इन्हीं का काम बोलता है, उनका तो काम बोलता नहीं है।
दो दो बार आपको मौके मिल गए विधानसभा में, दो दो बार टिकट मिला लखनऊ ईस्ट से, हालांकि आपने वोट परसेंटेज तो अपना बढ़ाया लेकिन सीट नहीं निकल पाई।
हम्म, हम्म, हम्म। देखिए, जिस सीट से मैं लड़ता हूँ और आप अच्छी तरह जानते हैं, उस सीट पे कितनी माने samajwadi party के कार्यकर्ता हम लोग इतनी मेहनत करके आज उस वहाँ पे आज मजबूती आ गई है और आज samajwadi party मजबूती स्थिति में वहाँ पहुंच गई।
हम्म। भाजपा का बहुत मजबूत सीट है वो।
नब्बे हजार नब्बे हजार वोट आने लगे।
कितनी पिछली बार नब्बे हजार वोट पाए थे ना,
अब आने वाले समय में samajwadi party सीट निकाल लेगी। अब नब्बे हजार समाजवादी को मिलने लगे हैं। और और आप अगर लखनऊ की बात करेंगे तो आप लखनऊ की सीट पे अगर लोकसभा की सीट बात करेंगे तो आने वाले दिनों में आप देखिएगा samajwadi party लखनऊ की लोकसभा सीट भी जीतेगी, क्योंकि समाज वही तो मैं कह रहा हूँ ना, samajwadi party को अब लोग पसंद करते हैं, राष्ट्रीय अध्यक्ष की नीतियों को पसंद कर रहे हैं, समाजवादी की नीतियों को पसंद कर रहे हैं।
इस बार भी सत्तर हजार ही रह गया जीत का अंतर। चलिए अनुराग जी, बात करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया आपने बात करी।
बहुत बहुत
और कैसे लगी आपको?
लेकिन अच्छा है, अच्छा है, बहुत दिनों बाद अनिल जी से मुलाकात हुई। इनके हमारे वाद विवाद हमेशा चलते रहते थे, ये चैनल में रहते थे तब भी वाद विवाद होते थे, तीखे सवाल होते थे। उस समय हम को भी झुल्लाते थे इनके ऊपर में, ये कभी हमारी सरकार जब होती थी तब सवाल तीखे रहते थे। अच्छा लगा है कि बहुत दिनों बाद आज अपना चैनल आपने शुरुआत शुरुआत की, इसके लिए मैं आपको बहुत शुभकामनाएं देता हूं। और आप जैसे पत्रकार, मजबूत पत्रकार जो इतनी विपरीत परिस्थितियों में भी सच्ची खबर निकालने की कोशिश करते हैं और जो आप एक पैमाना सेट कर रहे हैं, इसके लिए आपको बहुत बहुत बधाई और धन्यवाद।